वेलकम तो दिस्टेट्स प्रेटफर्म विवर्ज आज हमें स्टेट 630 के लेसन नमबर 17 को डिस्कॉस करेंगे मेजर्मेंट्स ओफ कॉंसेप्ट इसके अंदर यह जो टेबल दिया हुआ है इसके अंदर आपने प्रेशान होने है खबराने की जुरूद नहीं है इसके अंदर फ्रस करें आपसे पुछेताक आपको फुर्ण जीज़ पसंद है अब एग्री है इसको हम डिसकस करेंगे यहां से स्केल्स औडिक्स से Scale क्या है कि A scale is a measure in which Researches captures the intensity Direction, level Or potency of a variable Construct जैसे कि Table में दिखाया गया है Agree, Disagree यह हमारा क्या है यह Scale है Indexes क्या है Assign number to scales 1, 2, 3 मसलिन आप से कहा जाता है कि 1 से 5 रेट करना है शुरू में एक कीज दे दी जाती है एक का मतलब Agree टू का मतलब Strongly Agree इस तरह मतलब के शुरू में की दे दी जाती है बाद में आपने वो Answer Agree, Disagree नहीं लिखना होता है आपने 1, 2, 3 में उसका Answer करना होता है Types of Scales पहला है Nominal Scale बहुत important है यह Short Question, Long Question जो है आपको पेपर में आ सकता है Skills का अंदर पहला Nominal Scale है यह सब्जेक्ट को मुख्टिफ काटेगरिज में तक्सीम करता है यानि चीज़ों को Classify करता है यानि चीज़ों को Male और Female के तोर पर Classify करता है यानि चीज़ों को Classification करता है और इन्हें एक तरतीब भी देता है Higher से Lower की तरफ या Lower से Higher Position की तरफ Interval Scale यह उपर वाले दुनों काम करता है यानि कि चीज़ों को Classify भी करता है तरतीब भी देता है और साथ-साथ Equal Intervals पर चीज़ों को Divide करता है आगरी है Ratio Scale इसमें उपर वाले तमाँ खसूसियात पाए जाती है और साथ-साथ इसमें Natural जिरूर की खसूसियत भी पाए जाती है Height, Weight, Distance वगएरा यह Ratio Scale की एक्जामपल्स है इसके अंदर है MCQS के वाले से इंपॉर्टन है वो मैंने हाइलेट की हुई ही को भी एक बार देख लीजिएगा अच्छा विरूर्ज आपने देखाऊगा मैंने Lecture 14 के बाद 17 स्टार्ट कर दिया है क्योंकि इस दफ़ा जो आप लोगं का Slaybis NME Term का उसके अंदर Lecture No. 15 और 16 जो हैं वो शामिल नहीं है और इसके लावे जो Lectures शामिल नहीं है मज़ीद वो मैं इसके अंदर शामिल नहीं करूँगा Lecture 18 शामिल नहीं है फिर 19 से लेकर 22 तक जो है Lectures शामिल है वो सारे इसके अंदर एड़ करूँगा मैं Next time फिर देखा जाएगा जब Slaybis अगर चेंज होगा तो उसी साबसे फिर Lectures जो है वो जो रहते होंगे वो एड़ कर लिए जाएंगे मिलते हैं अपने Next लेसन के साथ जल्द ही Till then टेक कैर अलाफिस